प्रमे दो कथन यदि एक वृत की जीवाओं द्वारा केंदर पर अंतरित कोण बराबर हो तो वे जीवाओं बराबर होती है ग्यात है एक वृत जिसका केंदर O है इसकी दो जीवाओं PQ और RS है तथा कोण POQ बराबर है कोण ROS से यहाँ पर हमें सिद्ध करना है PQ बराबर RS उपत्ति यहाँ पर हम लेंगे त्रिभुज POQ तथा त्रिभुज ROS में सबसे पहले हम लेंगे कि OP बराबर है OR से यह एक ही वृत की त्रिज्जाय है उसी तरह से दूसरा जो रेखाकर्ण हम लेंगे इसमें त्रिभुज में OQ बराबर है OS से यह भी एक ही वृत की त्रिज्जाय है अब आगे देखते हैं यहाँ पे हम कोण POQ बराबर है कोण ROS से यह हमारे पास दिया है यह प्रश्न में दिया है अतहा त्रिभुज POQ सर्वांग सम है त्रिभुज ROS से यहाँ हमने भुजा कोण भुजा सर्वांग समता का नियम लगाया है तो जब क्योंकि त्रिभुज हमारा POQ सर्वांग समय त्रिभुज ROS से तो इसलिए PQ जो है बराबर है ROS से यहाँ पर हमने दोनों मरिखाखन को बराबर बताया है सर्वांग सम त्रिभुज के संगत भाग है इस तरह से हमने दोनों त्रिभुज के जो जीवा है PQ और RS जो है उसको हमने बराबर बताया है यही इस परमय में सिद्ध करना था यदि किसी वृत्त की दो जीवाएं बराबर हो तो उनके संगत चाप सर्वांग सम होते हैं तथा विलोमता यदि दो चाप सर्वांग सम हो तो उनके संगत जिवाएं बराबर होती है